जी एस्टी ईवेबिल पोर्टल पे रजिस्टर करना पहती आसान है इसके लिए आपको वेबसाइट ईवेबिल.nic.in पे जाना होगा वेबसाइट में आपको ईवेबिल रजिस्टरेशन के उपर जाना है रजिस्टरेशन में जाने के बाद एक विंडो ओपन होगा इस विंडो में आपको दो चीज़े दिखाई देगी GSTN और कोड आपको यहाँ पे अपना GSTN डालना है और GSTN डालने के बाद कोड डालने के बाद गोपर क्लिक करना है Go पर क्लिक करने के बाद एक विंडो ओपन होगा, इस विंडो में आपको आपकी GST की डिटेर्स दिखाई जाएगी, आपको ये डिटेर्स कंफर्म करके OTP पर क्लिक करना है, OTP आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर और इमेल पर आया होगा, वो आपको वहाँ पर एंटर करना रहेगा, OTP डालने के बाद नेक्स विंडो पर आपको इवे बिल पोर्टल के लिए अपना यूजर नेम और पासवर्ड सेट करना होगा, अड़्वाइजेबल गई होगा कि आपने जो जीएस्टी के लिए अपना यूजर नेम और पासवर्ड रखा हुआ है, वही आप इवे बिल पोर्टल के लिए भी वही यूजर नेम और पासवर्ड सेट करते ही, आपका रजिस्टेशन इवे बिल पोर्टल पे हो जाएगा और एक आपको मैसेज़ दिया जाएगा, वेडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,